Hello everyone, welcome to Nayra Study Hub. आज हम लोग deled 3rd semester के समावेशी शिक्षा के लघुत्तरीय प्रश्नों की सीरीज को पढ़ेंगे जो पार्ट सेकेंड है। देखिए, फास्ट फर्स्ट में भी हम लोगों ने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रृंखला को पढ़ा और इस सेकेंड पार्ट में भी हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रृंखला को पढ़ेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और फ्रेंड्स, आप लोगों से हम एक बात ज़रूर कहना चाहेंगे कि आप लोगों ने हम पे इतना विश्वास बनाया, इतना प्यार दिया, इसके लिए वेरी वेरी thanks. Friends देखिए, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुंच सके। चलते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अस्थि बाधित बच्चों को किस प्रकार शिक्षा दी जा सकती है, तो देख लेते हैं। देखिए, अस्थि बाधित बालकों को शिक्षा प्रणाली को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए कुछ विशिष्ट सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है, जिन्हें दृश्य श्रव्य सामग्री कहते हैं। भारत में श्रवण उद्दीपन ही शिक्षण का आधार है। अस्थि बाधित बच्चों के लिए खेल विधि, आगमन विधि, निगमन विधि, ह्यूरिस्टिक विधि, प्रोजेक्ट विधि, मॉन्टेसरी विधि व किंडरगार्टन विधि, डाल्टन विधि, इकाई योजना विधि द्वारा शिक्षा दी जा सकती है। देखते हैं नेक्स्ट, ऐसे बच्चों की देखिए ऐसे बच्चों की शिक्षा को निम्नलिखित प्रकार से वर्णित किया जा सकता है। फर्स्ट नंबर पर है उपचार सुविधाएं प्रदान करके, सेकंड नंबर पर है प्रशिक्षित अध्यापकों द्वारा शिक्षण कार्य करके, और देखिए थर्ड नंबर पर है विशेष कक्षाओं के आयोजन द्वारा, अतिरिक्त कक्षा के सृजन से, विशेष विद्यालयों के निर्माण से, और देखिए पाठ्यक्रम को आवश्यकतानुकूल बनाकर, और सेवन नंबर पर है अभिवृत्तियों में परिवर्तन करके, एट नंबर पर है प्रशासनिक परिवर्तन द्वारा, नाइन नंबर पर है अधिगम अनुभव करवाकर, और टेन पर है समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा। और देखिए इलेवन पर है पुनर्वास योजना बनाकर उन्हें लागू करना, और ट्वेल्व नंबर पर है समन्वित शिक्षा द्वारा। आपको इतना लेंदी लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप इनमें से पाँच से छः पॉइंट भी लिख देंगे तो आपका आंसर राइट माना जाएगा। देखिए टाइम के अकॉर्डिंग आप लोग प्रश्न को हल करिएगा, क्योंकि जैसा टाइम है उस तरीके ये नहीं करिएगा कि एक क्वेश्चन पे लगे रहें और दो तीन पेज भर दें और क्वेश्चंस छोड़ दें, तो उससे आप लोगों को बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप लोग सारे क्वेश्चंस करिएगा, छोड़ के कोई भी क्वेश्चन मत आइएगा, ठीक है ना।
उसके बाद चलते हैं, देखते हैं, देखिए इसमें और भी पॉइंट है, आप लोग इतने पढ़ लेंगे तो इनफ है। और देखिए इसमें है अस्थि बाधित बालकों की समस्याएं बताएं, इसकी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। या देख लेते हैं शारीरिक अक्षमता या विकलांगता को परिभाषित कीजिए। तो देखिए अस्थि बाधित बच्चे आप लोग बहुत अच्छे से परिचित होंगे, लेकिन फिर भी हम लोग पढ़ लेते हैं। देखिए अस्थि बाधित बच्चे ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी अस्थियां, अस्थियों के जोड़ अथवा शरीर में विभिन्न मांसपेशियां सुचारू रूप से कार्य नहीं कर पाती हैं। उनका कार्य करने की मात्रा इतनी कम होती है कि उन्हें कृत्रिम रूप से हाथ या पैर की आवश्यकता पड़ती है। कुछ बच्चे मस्तिष्क के ठीक प्रकार कार्य नहीं करने के कारण शारीरिक हाथ पैर से कार्य करने में कठिनाई का अनुभव करते हैं। हम अस्थि बाधित बच्चों के संबंध में निम्नलिखित परिभाषा से जान सकते हैं। अब देख लेते हैं। देखिए अस्थि बाधित बच्चे वे बच्चे होते हैं जिनकी किसी एक या अधिक हड्डियों में दोष आ गया हो या अस्थिग्रस्त हो गई हो, यानी या ये जो अस्थि होती है वो क्षतिग्रस्त हो गई हो, जिससे वो सामान्य बच्चों की भांति शारीरिक अभ्यास करने में असमर्थ हो गया हो। इससे बच्चों की मांसपेशियों तथा जोड़ों अथवा अस्थियों में किसी कारण से दोष आ जाता है। देखिए अस्थि बाधित बच्चों की समस्याएं क्या क्या है, ये चीज़ हम लोग देख लेते हैं कि क्या समस्याएं हैं। देखिए शारीरिक दोष यानी शारीरिक दृष्टि से बाधित बच्चे सामान्यतः मानसिक दृष्टि से सामान्य या सामान्य यानी सामान्य या सामान्य से अधिक होते हैं या पोलियो तथा अन्य रोगों से क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। शोध अध्ययनों से ज्ञात होता है कि ऐसे बच्चे सामान्य बच्चों से उत्तम होते हैं, परंतु इन बच्चों की आवश्यकताएं भिन्न भिन्न प्रकार की होती हैं। इनके द्वारा प्रयोग किए जा रहे कृत्रिम अंगों के साथ अनुकूलन यानी समायोजन करना, इन सब की बड़ी समस्या होती है। शैक्षिक अनुदेशन में तकनीकी के प्रयोग से इनकी समस्या कम हुई है। शारीरिक रूप से देखिए बाधित बच्चे क्रियाशील कम होते हैं, अपने को एकाग्र भी कम समय के लिए कर पाते हैं, अपने आप किसी कार्य में कम समय तक ही लगा लग पाते हैं, यानी अपने जो जब वो शरीर से मतलब मजबूर हैं, कमज़ोर हैं, तो वो अपने को बहुत ज़्यादा टाइम तक इसमें नहीं दे पाते हैं। यानी कि जैसे कि आप किसी कार्य में उनको आप समय नहीं ले पाएंगे उनसे, क्योंकि वो परेशान हो जाते हैं या दूसरों पर आश्रित रहते हैं। आप लोग बहुत अच्छे से परिचित होंगे, आपके आसपास भी आप विद्यालय गए होंगे, कॉलेज गए होंगे, तो आपने ऐसे बच्चों को देखा होगा जो बहुत सी समस्याओं से ग्रसित होते हैं, उनको बहुत सी समस्याएं होती हैं जिनका सामना करना पड़ता है। अस्थि बाधना में निम्नलिखित आठ प्रकारों का वर्णन चिकित्सा विज्ञान में किया गया है। कितने प्रकारों का? तो आठ प्रकारों का। देखिए फर्स्ट नंबर पर हो जाते हैं लूले लंगड़े हथकटे, सेकेंड नंबर पर हो जाता है एक या इससे अधिक अंगों का लकवा, और देखिए पाँव फिरा और फोर नंबर पर हो जाता है मेरुदंड का वक्र होना, विकृत नितंब और मस्तकीय पक्षाघात और मेरुदंडीय दिशामुखी और मांसपेशीय असमर्थता। चलिए देख लेते हैं समस्यात्मक बच्चों से क्या अभिप्राय है। अब हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, तो समस्यात्मक बच्चों के बारे में पढ़ेंगे। और इस तरीके का भी क्वेश्चन आ सकता है कि समस्यात्मक बालकों के प्रकार उदाहरण सहित बताएं। तो समस्यात्मक बच्चों के बारे में हम लोग जान लेते हैं। समस्यात्मक बच्चों से हमारा तात्पर्य उन बालकों से है जो परिवार एवं कक्षा व विद्यालय में भांति भांति की समस्याएं उत्पन्न करते हैं। ऐसे बच्चों का व्यवहार सामान्य प्रकार से बच्चों से भिन्न होता है। वे वातावरण के साथ अपने आप को समायोजित नहीं कर पाते हैं। ऐसे बच्चे अपने अध्यापकों के लिए समस्या बने रहते हैं। समस्यात्मक बालक कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे चोरी करने वाले बच्चे, झूठ बोलने वाले बच्चे, क्रोध करने वाले बच्चे, विद्यालय से भाग जाने वाले बच्चे और देखिए गृह कार्य न करने वाले बच्चे, कक्षा में देर से आने वाले बच्चे आदि। ये सब किसमें आते हैं, तो आप देख सकते हैं, ये देखिए समस्यात्मक बच्चों में आते हैं, ठीक है ना। और देखिए प्राय जो है प्रायः बच्चे आवश्यकताएं पूरी न होने पर अत्यधिक लाड प्यार में कठोर अनुशासन के कारण या असुरक्षा की भावना के कारण विभिन्न प्रकार का समस्यात्मक व्यवहार आ करता है। समस्यात्मक बच्चों को उनके समस्यात्मक व्यवहार के लिए प्रताड़ित अथवा शारीरिक दंड न देकर मनोवैज्ञानिक ढंग से शिक्षा देनी चाहिए। देखिए बे बेलेस्टाइन के अनुसार समस्यात्मक बच्चे वे बच्चे हैं जिनके व्यवहार तथा व्यक्तित्व इस सीमा तक असामान्य होते हैं कि वे घर, विद्यालय तथा समाज में समस्याओं के जनक बन जाते हैं। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए समस्यात्मक बच्चे कौन होते हैं, इनकी पहचान आप कैसे करेंगे, तो देखिए आंसर देख लेते हैं। देखिए समस्यात्मक बच्चे वे हैं जो अनुशासनहीन है तथा असामान्य समस्यात्मक बालक वे बालक हैं जिनका व्यवहार एवं समायोजना सामान्य बालकों से अलग होता है। इनकी पहचान निम्न बिंदुओं के अध्ययन द्वारा की जा सकती है। देखिए यदि बच्चों में व्यक्तिगत या स्कूल की समस्याओं के प्रति शारीरिक लक्षणों, दर्द या अन्य विभिन्न तरह के डर के रूप में समाधान करने की प्रवृत्ति अधिक हो। देखिए सेकंड नंबर पर देख लेते हैं, यदि बच्चे में सामान्यता परिस्थितियों में भी उपयुक्त व्यवहार किया जाता है। थर्ड नंबर पर है, यदि बच्चे में सीखने की ऐसी अक्षमता हो जिसकी बौद्धिक आधार पर व्याख्या नहीं की जा सकती है। फोर्थ नंबर पर है, यदि बच्चे में अपने साथियों एवं शिक्षकों के साथ संतोषजनक अंतर्व्यक्तित्व संबंध बनाने एवं कायम रखने की अक्षमता हो। फाइव नंबर पर है, यदि बच्चे में सामान्यतः दुख या उदासी की प्रधानता रहती हो। अब देख लेते हैं समस्यात्मक बच्चों की पहचान कैसे पहचान करेंगे। तो देखिए फर्स्ट नंबर पर है, निरीक्षण विधि का प्रयोग करके। सबसे पहले क्या करेंगे, निरीक्षण विधि का, का प्रयोग करके इनकी पहचान करेंगे। साक्षात्कार द्वारा, साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू। और देखिए अभिभावकों, शिक्षकों तथा मित्रों से वार्तालाप करके, मतलब अब उनके अभिभावकों से मिलेंगे, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे, शिक्षकों से मिलेंगे, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे और उनके मित्रों से भी जानकारी इकट्ठा करके उनकी समस्या के बारे में हम लोग जान सकते हैं। और देखिए कथात्मक अभिलेख और संचयी अभिलेख के द्वारा और मनोवैज्ञानिक परीक्षणों के द्वारा। देखिए इन बच्चों की पहचान हम इन इस तरह से इतने पॉइंट है, इनमें से हम देखिए इनको अपनाकर कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, धीमी गति से सीखने वाले बच्चों की विशेषताएं बताएं। तो धीमी गति से सीखने वाले बच्चे वे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि औसत से कम होती है, वह भी उन विकास प्रतिमानों का अनुसरण करते हैं जिनका I Q उच्च स्तर का होता है। इनकी एक विशेषता यह होती है कि वह अपने समायु वाले साथियों की तुलना में अपरि अपरिपक्व प्रतीत होते हैं और इनमें कम आत्मविश्वास और निम्न स्तर की आत्म प्रतिष्ठा हो सकती है। देखिए सिंपल भाषा में अगर समझा जाए तो देखिए धीमी गति से सीखने वाले बच्चों की विशेषताएं क्या है। देखिए जो अपने क्लास में जो मतलब बच्चे होते हैं और साथ में पढ़ रहे होते हैं, तो कुछ प्रतिभाशाली होते हैं, कुछ पिछड़े बालक होते हैं और कुछ सामान्य बालक होते हैं। तो हम तीनों को इस तरीके से समझ सकते हैं। अगर प्रतिभाशाली बच्चे के बारे में बात की जाए तो देखिए प्रतिभाशाली बालक वो बालक होते हैं जो अपने जितने भी कक्षा में बच्चे हैं उनसे सबसे अव्वल यानी प्रथम हो, वो जो है फर्स्ट नंबर पे वर्क कर लेता हो, जो भी टीचर वर्क दे वो सबसे पहले करके दिखा दे, और तो उसको क्या कहेंगे, प्रतिभाशाली बालक कहेंगे। अगर वो जितना टाइम टीचर ने दिया है उस टाइम के अकॉर्डिंग जो है कर लेता है वर्क, तो वो सामान्य बालक की श्रेणी में आएगा। और अगर वो अपना वर्क नहीं कर पा रहा है, यहाँ तक कि अपने से छोटे क्लास का भी वर्क नहीं कर पा रहा है, तो मान लीजिए वो पिछड़ा बालक है। तो आप लोगों ने तीनों टाइप के जो बच्चे हैं, जैसे प्रतिभाशाली बालक हो गए, पिछड़े बालक हो गए और सामान्य बालक हो गए, तो आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया होगा। तो बस यही है कि धीमी गति से सीखने वाले बच्चे जो बच्चे पढ़ाई में अच्छे होते हैं, प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं, उनसे वो कम गति में सीख पाते हैं, तो वो धीमी गति के बच्चे हो जाते हैं। तो देखिए उनमें क्या होता है, कम आत्मविश्वास और निम्न स्तर की आत्मनिष्ठ आत्म प्रतिष्ठा हो सकती है। आप इस तरीके से जान सकते हैं। और इनका I Q क्या होता है, उच्च स्तर का होता है। इनकी एक विशेषता यह भी होती है। देखिए वह जैसे कि यहाँ पे देखिए वह भी उन विकास प्रतिमानों का अनुसरण करते हैं जिनका I Q उच्च स्तर का होता है, ठीक है ना।
फिर उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दृष्टि बाधित बालकों का वर्गीकरण कीजिए। ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देख लेते हैं दृष्टि बाधित बालकों का वर्गीकरण निम्न प्रकार किया जा सकता है। वर्ग स्तर, उत्तम आंख, क्षतिपूर्ति आंख, बाध्यता का प्रतिशत। हम देखिए इसको देख लेते हैं। स्तर दा है, देखिए छः बटा नौ से छः बटा अट्ठारह, छः बटा चौबीस से छः बटा छत्तीस, तो बीस प्रतिशत। बाध्यता का प्रतिशत कितना हुआ तो बीस प्रतिशत। और देखिए वर्ग फर्स्ट में देख लेते हैं छः बटा अट्ठारह से छः बटा छत्तीस, तो छः बटा साठ से शून्य, ये देखिए चालीस प्रतिशत। वर्ग सेकंड में है छः बटा छत्तीस से छः बटा साठ, तीस बटा साठ से शून्य, पचहत्तर प्रतिशत। वर्ग थर्ड में एक से शून्य, दृष्टि क्षेत्र सौ, तो सौ प्रतिशत। उसके बाद देख लेते हैं, देखिए वाक दोष के प्रकार बताएं या वाक दोष कितने प्रकार के हो सकते हैं, व्याख्या कीजिए। तो वाक दोष वाणी बाधित, जैसे कि नाम से ही आप लोग जान पा रहे होंगे कि वाणी बाधित बालकों को वाक दोषी बालक कहते हैं, जिनमें वाक दोष होता है, यानी बोलने में उनको प्रॉब्लम होती है। इस तरह के बच्चों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए फर्स्ट नंबर पर देखिए प्रति प्रक्रियात्मक उच्चारणात्मक दोष। तो देखिए वह यानी यह वह बालक होते हैं जो शब्द उच्चारण दोष से ग्रसित होते हैं। यह दोष ऐसा होता है जिनमें बालक एक यानी शब्द का एक अक्षर बोलते हैं तथा दूसरा भूल जाते हैं, जैसे कोआ को सिर्फ को कह देते हैं। कभी कभी यह बालक एक ध्वनि के बाद दूसरी ध्वनि गलत बोलते हैं, जैसे पहले कोआ कहते हैं फिर तोआ कहते हैं। कभी कभी यह ध्वनि को टेढ़ा करके बोलते हैं या प्रति यानी प्रक्रियात्मक उच्चारणात्मक दोष होता है। प्रक्रियात्मक उच्चारणात्मक दोष के निम्नलिखित दो मुख्य कारण हैं। त्रुटिपूर्ण अधिगम या अंगीय दोष। इसमें भी देखिए देख लेते हैं, दो पॉइंट है। तो इसमें त्रुटिपूर्ण, देखिए यहाँ पे त्रुटिपूर्ण है। अधिगम के अंतर्गत बालक को लाड प्यार के द्वारा जब सिखाया जाता है तो बालक शब्दों को गलत ही समझते तथा गलत ही बोलते हैं। जैसे बालकों को बचपन में लाड प्यार में रोटी की जगह पर लोटी कहा जाता है। यह बालक शुरू से ही लोटी सुनते सुनते अंत तक रोटी को लोटी ही कहते हैं। देखिए यहाँ पे त्रुटिपूर्ण है, आप लोग त्रुटिपूर्ण कर लीजिएगा, यहाँ पे त्रुटिपूर्ण, ठीक है ना। और उसके बाद देख लेते हैं, जबकि अंगीय दोष के अंतर्गत कई बार मुंह की दोषपूर्ण बनावट के कारण या फिर सुनने की दोषपूर्ण अवस्था के कारण बालकों की वाणी में समस्या आ जाती है। अंगीय दोष वाले बालकों को यह सिखाना चाहिए कि सामने से बोलने वाले को ध्यानपूर्वक सुने तथा फिर बोलें। इस दोष के दोषी बालक सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक होते हैं। इनमें से आधे बालक सा, पा, ता, ड़ा जैसी ध्वनियों को नहीं निकाल पाते हैं। किन किन ध्वनियों को नहीं निकाल पाते हैं? तो सा, पा, ता और अड़ा जैसी ध्वनियों को नहीं निकाल पाते हैं, परंतु फिर भी यह बालक दस से अधिक ध्वनियाँ गलत निकालते हैं तो इसे गंभीर दोष नहीं समझा जाता है। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट है हकलाना, ठीक है ना। तो हकलाने में हकलाना एक वाणी दोष है, परंतु एक हज़ार बालकों में सिर्फ आठ या दस बालक ही इस समस्या से पीड़ित होते हैं। इस प्रकार की समस्या में बालक शब्दों को बार बार दोहराते हैं। कभी कभी यह बालक बोलते बोलते रुक जाते हैं। कभी कभी यह बोलते समय उलझन भी महसूस करते हैं, जैसे आंखें बंद करके बोलना, शरीर के अंगों को हिला हिला कर बोलना आदि। इस तरह के बालक देखिए आपके आसपास होंगे ज़रूर, क्योंकि आ, आप स्कूल में पढ़ते हैं तो वहाँ पे हर तरह के बच्चे होते हैं। आप लोग बहुत अच्छे से परिचित होंगे इस तरह के बच्चों से, ठीक है ना। बालकों की इन समस्याओं का मुख्य कारण यानी गति की अयोग्यताएं हैं जो बोलने को प्रभावित करती हैं तथा स्नायुवाणी बंद हो सकता है, पर इसे हकलाने से संबंधित दोष नहीं समझा जाता है। हकलाने पर किए गए अनुसंधानों से पता चला है कि तीन वर्ष की आयु से ही बालकों का हकलाना प्रारंभ हो जाता है। कई अनुसंधानों के द्वारा यह भी पता लगा है कि हकलाना चिंता प्रेरित व्यवहार का ही एक रूप है तथा अभिभावक व अध्यापक ही इसके उत्तरदायी होते हैं। हकलाने के दो कारण माने जाते हैं। देखिए फर्स्ट नंबर पर हो जाता है वंशानुक्रम और सेकंड नंबर पर हो जाता है वातावरण। देखिए कई बार घर में बड़े लोगों के हकलाने का पूर्ण असर बालकों पर पड़ता है, तो इसको क्या कहते हैं, इसको वंशानुक्रम। अनुसंधानों से हकलाने का कोई भी अंगीय कारण सामने नहीं आया है, इसका कारण भी पिता का व्यवहार हो सकता है। आवाज़ की समस्या की अगर बात की जाए तो देखिए इस पॉइंट को भी समझ लेते हैं। आवाज़ की समस्या वह होती है जबकि एक व्यक्ति को यह समझ नहीं आता है कि किन परिस्थितियों में ऊंचा बोलना चाहिए तथा किन परिस्थितियों में नीचा, अतः यही स्वर दोष या आवाज़ की समस्या कहलाता है। आवाज़ की समस्या को दोष नहीं माना जाता है, पर इसे समस्या का नाम दिया जाता है। इस विषय में देखें कर्टिस महोदय ने क्या कहा है, तो देखिए देखिए कर्टिस महोदय ने क्या कहा है, estimates vary but probably from one to two Present of school children present significant voice problems, ठीक है ना। आवाज़ की समस्या तीन प्रकार की होती है। तो देखिए इसमें देख लेते हैं, का का स्वर में बोलना दोषपूर्ण होता है, अर्थात बालक या तो बहुत ऊंचा बोलता है या फिर स्तर से एकदम नीचे होकर बोलता है, अर्थात उसका स्वर दोष दोष स्तर दोषपूर्ण होता है। खा हो जाता है, वह आवाज़ को बिना किसी उतार चढ़ाव के एक ही स्तर तक चलती है, वह इस अवस्था में आती है। यह प्रवृत्तियां मुख्यतः शर्मीले बच्चों में पाई जाती है, ठीक है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं। देखिए श्रवण क्षति युक्त बालकों के प्रकार बताइए, इन बालकों की पहचान कैसे करेंगे। तो दे ये भी प्रश्न हो सकता है। अथवा देखिए श्रवण बाधितों का वर्गीकरण कीजिए। तो आधुनिक विशेषज्ञों ने श्रवण बाधितों को चार वर्गों में विभाजित किया है। कितने वर्गों में विभाजित किया है? तो चार वर्गों में विभाजित किया है। कौन कौन से? तो केंद्रीय श्रवण दोष, मनोवैज्ञानिक श्रवण बाधित, नाड़ी संस्थान श्रवण बाधित और आचरण श्रवण में बाध्यता। आप लोग इन पॉइंटों को बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। देखिए केंद्रीय श्रवण बाधित, इनके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। तो यह वह बालक होते हैं जो जटिल बाध्यता से ग्रस्त होते हैं। इस प्रकार के बालक ध्वनि के बारे में जानते तो हैं परंतु यह इसका अर्थ नहीं समझ पाते तथा इनकी संप्रेषण समस्या भी काफ़ी गंभीर होती है। यह दोष दवाओं के सेवन से आ सकते हैं, इसलिए इनके सुधार में अधिक समय लगता है। उसके बाद देख लेते हैं मनोवैज्ञानिक श्रवण बाध्यता। इस प्रकार की बाध्यता का कारण मनोवैज्ञानिक होता है। यह बालक अपनी समस्याओं को बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं। इन बालकों में किसी रोग के कारण ही बाध्यता आ जाती है। कई बार यह पहचानना कठिन हो जाता है कि यह दोष मनोवैज्ञानिक है अथवा जैविक। इन बालकों के उपचार में अत्यंत सावधानी रखनी चाहिए। देखिए नाड़ी संस्थान श्रवण बाध्यता, तो बालकों में नाड़ी संस्थान के दोष के कारण यह दोष आता है, अतः इनका उपचार करना संभव नहीं हो पाता। या बालक श्रवण यंत्रों की सहायता से सुनते हैं। इन्हें शिक्षा देने हेतु अलग अलग शिक्षा प्रावधानों का प्रयोग किया जाता है या होठों की भाषा के द्वारा ज्ञान प्राप्त करते तथा इन्हें विशिष्ट विद्यालय में प्रवेश दिया जाता है। फिर देख लेते हैं आचरण श्रवण बाधिता। तो साधारण रूप से ऐसे बाधित बालक आचरण दोषी होते हैं। यह दोष कान के रोगों से संबंधित होते हैं। यदि चिकित्सक इनका उपचार करे तो यह दोष ठीक हो सकता है, परंतु कई बार चिकित्सकों की गलती से यह और अधिक बाधित हो जाते हैं। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। देखिए श्रवण बाधित बालकों के लक्षण, ठीक है ना। क्वेश्चन क्या है कि श्रवण बाधित बच्चों की पहचान से संबंधित लक्षणों का उल्लेख कीजिए। तो इनके लक्षण के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। देखिए श्रवण बाधित बालकों के लक्षण, श्रवण बाधित बालकों के व्यवहारिक लक्षण निम्नलिखित होते हैं। यह बालक अपने व्यवहार को एक साथ नहीं रख पाते। यह बालक अपने शिक्षकों के होठों की गतिविधियों का हाव भाव देखकर तथ्यों के बारे में पता लगा लेते हैं। यह बालक ध्वनि पर अधिक ध्यान नहीं दे पाते हैं। यह बालक बातों को सुनने के लिए एक ओर सर झुकाते हैं। और देखिए इन्हें अक्सर समान ध्वनि वाले शब्दों में भ्रम होता है, जैसे यह चाचा को पापा समझते हैं। और देखिए यह बिना बुलाए ही बातों के बीच में निरर्थक बोलना शुरू कर देते हैं या धीरे धीरे बोलते हैं। इन्हें शब्दों के सही उच्चारण में कठिनाई होती है तथा कक्षा में भी की गई ध्वनियों को पहचान नहीं पाते हैं। देखिए इसकी पहचान, श्रवण बाधितों की पहचान, तो श्रवण बाधित बालकों की पहचान उनके बोलने से ही हो जाती है, परंतु इन्हें पहचानने के लिए कई चिकित्सीय परीक्षण करने पड़ते हैं, क्योंकि कक्षा में श्रवण बाधित बालक आसानी से शिक्षकों की दृष्टि में नहीं आते हैं। अतः इन्हें पहचानने हेतु कई प्रकार की अंतःक्रियाएं करनी पड़ती हैं, जबकि बड़ी कक्षा में ऐसा होना संभव नहीं हो पाता। अतः बालकों के प्रवेश के समय ही उनका परीक्षण करवा लेना उचित रहता है। बालकों को विद्यालय में प्रवेश दिलाते समय उन्हें अध्यापक को बालकों को श्रवण शक्ति के बारे में बता देना चाहिए। अतः श्रवण बाधितों को निम्नलिखित आधार पर पहचाना जा सकता है: चिकित्सीय परीक्षण द्वारा, विकासात्मक मापनी, बालक का अध्ययन, मनोनाड़ी परीक्षण और देखिए बालकीय व्यवहार का निरीक्षण। तो फ्रेंड्स आज यहीं तक। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। फ्रेंड्स आपका इतना प्यार मिला, इसके लिए वेरी वेरी thank you.